नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Mission Gyan के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं बालक बालिकाओं? I hope एकदम बढ़िया होंगे, मजे में होंगे और झकास होंगे। तो बालक बालिकाओं, ट्रायंगल्स के क्वेश्चंस करना अपन ने स्टार्ट कर दिया था, उसी सिलसिले को अपन आगे बढ़ाएंगे, कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस करेंगे आज के वीडियो में। वीडियो हमेशा की तरह बहुत मजेदार होने वाला है, लास्ट तक जरूर देखना और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। शुरुआत करते हैं। चलिए साहब, पहला क्वेश्चन आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर क्या कह रहा है आपसे, देखो ध्यान से। क्वेश्चन भाई साहब आपसे कह रहे हैं कि ओ त्रिभुज एबीसी का क्या है भैया, लंब केंद्र है। बहुत अच्छी बात है। यदि एंगल बीओसी कितना दे रखा है, 120 डिग्री दे रखा है, तो आपसे पूछ रहा है एंगल बीएसी की वैल्यू क्या होगी। देखो ये जो क्वेश्चन है प्यारे बालक बालिकाओं, ये आपके सीजीएल में पूछ रखा है क्वेश्चन, ठीक है, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था और इतना आसान क्वेश्चन है ये। अगर आपने थ्योरी पढ़ रखी है अच्छे से तो भाई इस क्वेश्चन को आप सेकंड्स में सॉल्व कर सकते हो, इतना आसान क्वेश्चन है। बोले सर कैसे? देखो सबसे पहले डायग्राम बना लें। बोले सर आ जाओ साहब, डायग्राम आपके सामने हाजिर हो गया। ट्राइंगल है भैया ए, ये भैया ट्राइंगल बी और ये है भैया सी। बोले सर एकदम बढ़िया। ओ क्या है भैया इसका? आप बोलोगे सर ओ इसका लंब केंद्र है, ये ओ इसका लंब केंद्र हो गया, बहुत अच्छी बात है। बी ओ सी कितना दे रखा है भैया, 120 डिग्री दे रखा है। ये कितना दे रखा है, 120 डिग्री दे रखा है। आपसे बी ए सी पूछ रहा है। देखो अगर मैं बात करूं ना एंगल बी ओ सी की, तो हम इसको कैसे निकालते थे याद करो, वो थ्योरी क्लास के दिन याद करो जब मैंने आपको चीजें बहुत अच्छे से समझाई थी, कैसे निकालते थे, 180 माइनस एंगल ए। मैंने आपको उस दिन समझाया था बहुत अच्छे से कि जब भी भूल जाओ आपको ऑर्थो सेंटर निकालना हो, यहाँ देखो कितना है, बी और सी है, कौन सा नहीं है, बोले सर ए नहीं है, एंगल ए नहीं है, तो उसको 180 में से माइनस कर दो, ठीक है। इसी तरह से मैंने आपको समझाया था अगर ए ओ सी हो, ठीक है, तो कैसे आपके पास ए और सी है, कौन सा नहीं है, बी है, बी नहीं है, तो 180 में से बी को माइनस कर दो, आपके पास एंगल ए ओ सी आ जाएगा, ठीक है। ए ओ बी अगर निकालना हो तो कौन सा नहीं है, सी नहीं है, तो 180 में से सी को माइनस कर दो, तो आपके पास एंगल ए ओ और बी आ जाएगा। ये चीजें मैंने आपको बहुत अच्छे समझाई थी, याद रखने के तरीके भी मैंने आपको बताए थे। चलो साहब, लेकिन यहाँ पर क्या है प्यारे बालक बालिकाओं, यहाँ पर एक दुविधा है। उसने क्या दे रखा है, इसकी वैल्यू ऑलरेडी गिवन है। बोले सर बहुत अच्छी बात है, तो कोई दिक्कत नहीं है, 180 माइनस का एंगल का ए, ठीक है। बोले सर एकदम बढ़िया, यानी एंगल ए की वैल्यू कितनी आ गई, आप बोले सर 60 आ गई। क्वेश्चन ने क्या पूछा है आपसे, B A C, B A C यानी एंगल ए ही पूछ रहा था, यानी कितना आ गया, ऑप्शन नंबर कहाँ नजर आ रहा है सर, डी में नजर आ रहा है, और यही हमारे इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर। बात क्लियर? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर, किसी प्रकार का कोई दुख दर्द पीड़ा मन में नहीं है। आगे बढ़े, बोले साहब बढ़ जाओ आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन भाई साहब आपसे कह रहे हैं कि ट्रायंगल एक्स वाई जेड के परिकेंद्र एल, ठीक है, से भुजा वाई जेड पर लंब एल एम खींचा जाता है। बहुत अच्छी बात है। यदि angle Y X Z is equal to sixty degree है तो आपसे पूछ रहा है एंगल वाई एल एम की वैल्यू क्या होगी। और ये जानकर आपको बहुत खुशी होगी, ये बहुत ही ताज़ा तरीन क्वेश्चन है, सीजीएल दो हज़ार बाईस प्री का क्वेश्चन है, एकदम ताज़ा तरीन, मतलब कढ़ाई में डाल के अभी अभी निकाला गया क्वेश्चन है। देखो मैंने आपको कल भी कहा था, आज वापस से कह रहा हूं और हमेशा कहूंगा कि भाई ज्योमेट्री अगर आपको सॉल्व करनी है तो आपको लैंग्वेज को देख के फिगर बनाना आना चाहिए। जितनी जल्दी आप फिगर बनाओगे उतनी ही जल्दी आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा। चलो साहब सबसे पहले फिगर बनाते हैं, क्या कह रहा है क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, एक्स वाई और जेड, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। का परिकेंद्र है एल, बोले बहुत अच्छी बात है। से भुजा वाई जेड, यानी इस वाली लाइन पर क्या खींचा गया है, एक लंब खींचा गया भैया, एक लंब खींच दिया, ठीक है, ये 90 डिग्री का क्या हो गया, लंब हो गया, ठीक है। यदि Y X Z, Y X Z ये कितने डिग्री का है भैया, ये 60 डिग्री का है, तो आपसे पूछ रहा है Y L M, Y L M, ये हो गया एम, ठीक है, ये आपसे पूछ रहा है। देखो अगर आपसे ये पूछ लेता ना वाई एल जेड, तो हम इसका डबल कर देते, 120 आ जाता, हमारा आंसर आ जाता। लेकिन उसने देखो होशियारी दिखा दी कि भाई उसने आपसे ये नहीं पूछा, उसने आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछा है एंगल वाई एल एम की वैल्यू क्या होगी। वो आपसे थोड़ा सा ज़्यादा चालाक है, ठीक है, कोई बात नहीं, निकाल देते हैं। देखो ध्यान से एक चीज़ समझना, मुझे ये बताना केवल केवल कि अगर ये 60 डिग्री है तो भाई ये पूरा कितना होगा, बोले सर ये 120 हो जाएगा, इसका जस्ट डबल हो जाएगा। बहुत अच्छे से समझाया था मैंने आपको, बोले सर एकदम बढ़िया। अब देखना ध्यान से, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, इन दोनों पे फोकस करो, एल जेड पर और एल वाई पर। ये आपको क्या है भैया, ये रेडियस है, ठीक है, ये दोनों क्या है, रेडियस है। और दुनिया के अंदर ऐसा कोई सर्किल नहीं बना, ना कोई बना सकता जिसकी दो अलग-अलग साइज की रेडियस आ जाए। अगर ये 10 सेंटीमीटर होगी तो ये भी 10 होगी, ये 50 होगी तो ये भी 50 होगी, ये कुछ भी होगी तो ये भी कुछ भी होगी। इसको मैं बहुत अच्छे से डिस्क्राइब कर चुका हूं। तो यानी मैं ये कह सकता हूं कि भाई ये दोनों साइड क्या हो गई आपकी, इक्वल हो गई, ठीक है। यानी ये क्या बन गया, अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूं एल वाई और जेड की, ये आपके सामने क्या बन रहा है, आप, आपके सामने बन रहा है समद्विबाहु आइसोसेलेस ट्रायंगल बन रहा है। बात क्लियर है क्या? आप बोलो सर एकदम क्लियर। और आइसोसेलेस ट्रायंगल की एक बहुत प्यारी सी प्रॉपर्टी होती है कि भैया ये क्या करता है, इस लाइन को दो बराबर पार्ट्स में बांटेगा और ये जो एंगल होंगे ना इनको भी दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, एंगल बाइसेक्टर का काम करता है। और अगर ये पूरा एंगल 120 है तो ये कितना हो जाएगा 60 डिग्री, और ये भी कितना हो जाएगा आपके 60 डिग्री। क्वेश्चन ने क्या पूछा था, वाई एल एम, तो angle Y L Y L M, इसकी वैल्यू कितनी आ गई सर 60 डिग्री आ गई। कैसे आई, देखो छोटी छोटी प्रॉपर्टीज से मिलकर आपका प्री वाला क्वेश्चन हमने निपटा दिया। मैं आपको बार-बार कहता हूं कि भाई ज्योमेट्री के अंदर कुछ भी नहीं है, आपकी थ्योरीज है, उनको आप जितना ज़्यादा याद करोगे, जितना ज़्यादा समझोगे, उसी पे बेसिस आपसे क्वेश्चन मिलेंगे। एक आसान क्वेश्चन होगा जो सिंगल थ्योरी पर होगा, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन हो जाएगा जिसमें दो तीन थ्योरी मिक्स कर देगा, और बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन हो जाएगा इसमें चार पांच तरीके लग जाते हैं, चार पांच थ्योरी आपकी लग जाएगी, दो थ्योरम लग जाएगी, कुछ और रिजल्ट्स लग जाएंगे, उनको मिलाकर एक बढ़िया सा क्वेश्चन बना दिया जाता है। तो भाई कुछ भी नहीं होता, थ्योरी पे फोकस करो, सारे क्वेश्चन आपके वहीं से सॉल्व होंगे। और मैंने बहुत तमीज़ के साथ आपको थ्योरी पढ़ाई है, ये आपको अच्छे से पता है, एक एक चीज़ मैंने आपको समझाई है, निकाल निकाल के समझाई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, क्या बोले सर बिल्कुल आगे बढ़ो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, कि एक समद्विबाहु त्रिभुज का शीर्ष कोण उसके प्रत्येक आधार कोण से 50 डिग्री अधिक है। शीर्ष कोण आपको फाइंड आउट करना है। आपको जान के बहुत खुशी होगी प्यारे बालक बालिकाओं कि भैया ये क्वेश्चन सीएचएसएल में पूछा जा चुका है और रेलवे के अंदर पूछा जा चुका है। अब ध्यान रखना, ये मत समझना कि सीएचएसएल में भी यही आया था और रेलवे में भी यही आया था। रेलवे के अंदर इसका केवल क्या हो गया था, यहाँ पे एंगल चेंज कर दिया था, बाकी क्वेश्चन सेम था। आपकी डाटा चेंज कर सकता है, बेस आपका यही रहेगा, लैंग्वेज आपकी यही थी। क्या कह रहा है भाई साहब क्वेश्चन, समद्विबाहु ट्रायंगल है, ठीक है, जिसकी दो भुजा समान है, और ये ले लो भैया ए बी और सी, ठीक है, ये लो साहब ए बी सी ले लिया मैंने। फिर आपसे बोल रखा है एक समद्विबाहु त्रिभुज का शीर्ष कोण, यानी शीर्ष कोण यानी ये वाला कोण, इसको एक्स मान लेते हैं, उसके प्रत्येक आधार के कोण से 15 डिग्री अधिक है। चलो साहब, यानी आधार के जो कोण है उससे कितना अधिक है, पंद्रह, पंद्रह डिग्री अधिक है। अब एक चीज समझना, उसने साफ साफ बोल रखा है प्यारे बालक बालिकाओं, ये क्या है आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल है, और जो आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है ना प्यारे बालक बालिकाओं, उसकी दो साइड बराबर होती हैं, और जो साइड बराबर होती है उनके संगत कोण भी बराबर होते हैं। यानी ये वाला कोण एंगल जो बी है ये बराबर किसकी होगा, आप बोलोगे सर एंगल बी जितना होगा वो यही कितना होगा, एंगल सी होगा। यानी अगर मैं इसको एक्स ले रहा हूँ तो इसको भी क्या ले लेता हूँ मैं, एक्स ले लेता हूँ। तो भाई उसने बोल रखा है कि ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, एक्स प्लस फिफ्टीन हो जाएगा, साफ साफ बोल रखा है उसने। अब जो जो बोल रखा है उसको वैल्यू को पुट करो, x plus x plus x plus fifteen यानी कितना हो गया आप सर थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन, कितना किसके बराबर होगा, आपको अच्छे से पता है वन एट्टी के बराबर होगा। क्यों होगा, क्योंकि किसी भी ट्रायंगल के जो इंटीरियर एंगल्स होते हैं उनका सम कितना होता है, वन एट्टी डिग्री होता है। ये लो साहब उधर जाके माइनस हो गया, थ्री एक्स बराबर कितना आ गया तो सर वन सिक्सटी फाइव हो गया, ठीक है, तो एक्स बराबर कितना आ गया सर फिफ्टी फाइव हो गया। अब कई बालक बालिका क्या करेंगे, तुरंत प्रभाव में आके ऑप्शन नंबर बी टिक कर आएंगे, एक्स की वैल्यू मिल गई और एक्स की वैल्यू मिलते ही हम आधे से ज्यादा लोग सोचते हैं हमारा आंसर आ गया। अरे भाई थोड़ा सा रुको, सब्र करो, क्वेश्चन ने क्या पूछा है वो तो देखो, शीर्ष कोण पूछा है यानी ये वाला एंगल पूछ रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, 55 प्लस 15 भी करना पड़ेगा, और ये हमारा आंसर हो गया कितना, 70। तो आपको गलत करवाएगा भाई, उसका काम है, वो आपसे गलती करवाएगा। आपने सब कुछ सही किया, एक्स तक भी पहुंच गए, लेकिन उसके बाद जल्दबाजी करी और इसको निपटा के आ गए, तो भाई आपका नुकसान है, उसका कोई नुकसान नहीं है। तो एग्जाम हॉल के अंदर बड़े प्यार से बैठो, आराम से बैठो, सारे क्वेश्चन सॉल्व करो, दिमाग के दिमाग भी लगाओ और अपना दिमाग को थोड़ा सा शांत भी रखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी भाई साहब, ट्रायंगल एबीसी के कोण बी और कोण सी के भाद्विभाजक पी बिंदु पर मिलते हैं। बहुत अच्छी बात है। यदि एंगल बी ए सी कितना है, 80 डिग्री है, तो आपसे पूछ रहा है एंगल बी पी सी कितना होगा। जबरदस्त क्वेश्चन है भैया, ट्राई करना एक बार क्वेश्चन को सॉल्व करने की। सीजीएल के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, ट्राई करो। देखो मैंने आपको एक थ्योरम बताई थी, अब जिसको वो थ्योरम याद है वो एक सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व कर देगा, जिसको वो थ्योरम पता नहीं है तो भाई क्वेश्चन सॉल्व नहीं होने वाला है। चलो सबसे पहले क्या बनाए, डायग्राम बनाओ, और आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करो, ट्राई करो क्वेश्चन को सॉल्व करने की, भैया कैसे सॉल्व कर सकते हैं, कौन सी वो थ्योरम थी जो सर की, जो सर जिस थ्योरम की बात कर रहे हैं। चलो साहब देखते हैं। सबसे पहले डायग्राम आ गया ए बी सी, ये हो गया भैया ए ये हो गया बी और ये हो गया सी। बोले सर अच्छी बात है, कोण बी और सी के भा द्विभाजक, यानी मैंने बोला भा द्विभाजक यानी बाहर मिल रहे हैं, ठीक है, इस बिंदु पर मिल रहे हैं, कौन से बिंदु पर, पी पे मिल रहे हैं, तो इसको नाम दे दिया मैंने, पी नाम दे दिया। और आपसे पूछ रहा है बी ए सी कितना दे रखा है, सर 80 डिग्री दे रखा है। बोले सर बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आपसे पूछ रहा है एंगल बी पी सी की वैल्यू क्या होगी। देखो अगर किसी को नजर नहीं आ रहा तो मैं इस ट्रायंगल को इधर बना देता हूँ, इससे आपको बहुत अच्छे से नजर आएगा। ये आपका हो गया ए, ये हो गया बी और ये हो गया सी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अपने पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। इसका द्विभाजक ही हो गया, इसका द्विभाजक ही हो गया, ये कहाँ मिल रहे हैं, इस बिंदु पर मिल रहे हैं, इसको बोल रहे हैं पी, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है बी पी सी की वैल्यू क्या होगी। बहुत अच्छे से समझाया था मैंने, एंगल बी पी सी क्या होता है, 90 minus angle A by two, यही होता है क्या। मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया था भैया, इस पे थ्योरम पे क्वेश्चन आते हैं, चीख चीख के कहा था, देख लो साहब क्वेश्चन आपको मिल गया। मैं आपको वही चीजें पढ़ाऊंगा जो आपके एग्जाम में आ रही हैं, इस बात को नोट कर लेना, दिमाग के अंदर फिट कर लेना। चलो साहब देखते हैं, 90 माइनस ए बाई टू, ए की वैल्यू कितनी है 80, 80 का आधा करेंगे भैया 40, 90 में से 40 है कितना आ गया 50 डिग्री। कितना आंसर आ गया 50 डिग्री। एक सेकंड के अंदर आप आंसर ले आओगे अगर आपको ये चीजें पता है, और अगर आपको ये चीजें पता नहीं है प्यारे बालक बालिकाओं तो भाई सुबह से शाम कर लेना, आपका आंसर नहीं आएगा। यही ज्योमेट्री है, ठीक है। यहाँ हम कुछ अपनी तरफ से नहीं कर सकते, यहाँ जो थ्योरम है उसके हिसाब से हमें चलना है, तभी हमारा आंसर आएगा, अदरवाइज हमारा आंसर नहीं आएगा, आप चाहे कितना भी जोर लगा लेना। आगे बढ़े साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में कोण बीएसी का समद्विभाजक भुजा बीसी को डी पर काटता है। बहुत अच्छी बात है। यदि एबी बराबर 10 सेंटीमीटर और एसी बराबर 14 सेंटीमीटर है तो बीडी रेशियो डीसी क्या होगा? जानकर खुशी होगी भैया, सीजीएल 2022 एकदम ताजा तरीन क्वेश्चन है प्री का। करो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करने की क्या करो, कोशिश करो। क्वेश्चन ने क्या बोला सबसे पहले वो देखो भैया। क्वेश्चन बोल क्या रहा है कि त्रिभुज एबीसी में कोण बीएसी का समद्विभाजक, बोल दिया भैया समद्विभाजक, एंगल बाइसेक्टर बीसी को डी पर काटता है, यानी कौन सी थ्योरम लगेगी? आप बोलोगे सर अंतःकोण अर्धक प्रमेय लगेगी कि नहीं लगेगी? आप बोलोगे सर बिल्कुल लगेगी। चलो साहब लगाते हैं फिर फटाफट से। ये अपने सामने एक डायग्राम आ गया, एबीसी में बीएसी को कोण बी, बीएसी को समद्विभाजक भुजा बीसी को डी पर काटता है। ये लो साहब, इसको दो भागों में बांटता है, यानी ये वाला एंगल जितना होगा उतना ये होगा। मान लो ये एक्स है तो ये भी कितना होगा, एक्स होगा, ठीक है। फिर आपको बोल रखा है ए बी कितना दे रखा है 10 और ए सी दे रखा है 14 दे रखा है, ठीक है। और आपसे बी डी रेशियो डी सी पूछ रहा है। देखो मैं आपको चीख चीख के समझाया था ना कि भाई ये थ्योरम बहुत जबरदस्त आती है एग्जाम के अंदर, भर भर के आती है। चलो साहब मैंने आपको बताया था या तो आपको ये लिख के देगा या फिर एक इक्वेशन देता है, कौन सी, बोले सर ए बी A B upon A C is equal to B D upon D C. या तो ये क्वेश्चन लिख के देता है तब हमें समझना होता है कि यहाँ पे अंत्यकोण अर्धक प्रमेय लगेगी, या फिर आपको लिख के देता है तो हमें इक्वेशन पे जाना पड़ता है, ठीक है। दोनों ही आपस में क्या है, सही है। आप बोलोगे सर एकदम बढ़िया, चलो A B upon A C की वैल्यू क्या है, बोले सर ये टेन और फोर्टीन है, टेन और फोर्टीन यानी इनका रेशियो कितना हो गया, बोले सर इनका रेशियो हो गया फाइव रेशियो सेवन हो गया। जो रेशियो इनका होगा वही रेशियो इसका होगा, यानी कितना रेशियो आ जाएगा five ratio seven. Five ratio seven कहाँ नजर आ रहा है सर, ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है। अगर आपको थ्योरम पता है तो सेकंड्स का सवाल है, और थ्योरम नहीं पता तो भाई लगे रहो लगे रहो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसको, आप कितना टाइम देते हो आपसे आंसर नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई कैलकुलेशन थोड़ी ना है, प्लस माइनस थोड़ी ना करना होता है, यहाँ तो बहुत डिटेल में चलना पड़ता है, ठीक है, डॉट टू डॉट मिलाना पड़ता है तब जाके आपका आंसर आता है। उस थ्योरम का ये ले लिया, इस थ्योरम में ये पूछ रहा है, उस थ्योरम में वो था, ये सर ने हमें पढ़ाया था, ये रिजल्ट यहाँ पर होगा अप्लाई, तब आप क्वेश्चन को आप सारे जब रिजल्ट निकाल लोगे ना तब जाके आपका एक क्वेश्चन क्या होता है, सॉल्व होता है। बात क्लियर है? तो इस थ्योरम पे विशेष रूप से ध्यान देना है प्यारे बालक बालिकाओं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी की माध्यिका सीडी व बी एक दूसरे को ऊपर काटती हैं, तो त्रिभुज ओ ए ई और रेशो त्रिभुज एबीसी क्या है भैया? ये सी एच एस एल और एम टी एस दोनों में आ रखा है क्वेश्चन, ठीक है, सी एच एस एल और एम टी एस दोनों में आ रखा है क्वेश्चन। और मैंने आपको हमेशा समझाया है कि कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं हो सकता उस पर ठप्पा नहीं लगा जाता कि भाई ये सी जी एल का है, ये रेलवे का है, ये सी एच एस एल का है, ये एम टी एस का है। कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए साहब बढ़ते हैं आगे। त्रिभुज एबीसी की माध्यिका सी डी, चलो सबसे ट्रायंगल बना लेते हैं, कौन सा है भैया, ए बी एंड सी। देखो कितना प्यारा प्यारा ट्रायंगल मैं आपके सामने लेके आता हूँ, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो सर एकदम मजा आ रहा है, ठीक है। एबीसी त्रिभुज की माध्यिका सी डी, ये हो गया सी डी भैया, ठीक है, और आपके बी ई, बी ई हो गई भैया, ठीक है, ये हो गई सी डी, ये हो गई आपका बी, ठीक है। अगर दो माध्यिका मिल गई, तीसरी को भी मिलना पड़ेगा, उसकी मजबूरी है, ये क्या हो गया, एफ हो गया, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है ओ ए ई, ओ ए ई, और आपसे पूछ रहा है ट्रायंगल एबीसी। एक डायरेक्ट रिजल्ट निकाला था मैंने आपके सामने, समझाया था आपको कि कभी भी इस तरह का कोई ट्रायंगल आएगा तो भैया आपके जो बनने वाले ट्रायंगल हैं, ये जितने ट्रायंगल बन रहे हैं एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें हर एक ट्रायंगल होगा, उसका जो एरिया होगा इस पूरे ट्रायंगल, जो बड़ा वाला ट्रायंगल उसका कितना होता है, वन बाई सिक्स होता है। बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया था, बोले सर बिल्कुल समझाया था। यानी इसका कितना होगा वन बाई सिक्स, इसका कितना होगा वन बाई सिक्स, इसका कितना होगा वन बाई सिक्स, इसका वन बाई सिक्स, इसका वन बाई सिक्स और इसका वन बाई सिक्स। बात क्लियर है क्या आप बोले सर एकदम क्लियर है। फिर आपसे पूछ रहा है ओ ए ई, ओ ए ई यानी इसका एरिया कितना हो गया, देखो इसकी बात कर रहा हूँ ट्रायंगल ओ ए ई की, ये ओ ए ई हो गया भाई साहब, और आपका ट्रायंगल ए बी सी हो गया, ठीक है, ट्रायंगल ए बी सी हो गया। ओ ई का एरिया कितना है सर, वन बाई सिक्स है, और इस पूरे का कितना होगा सर, वन है, यानी कितना रेशो आ जाएगा, वन रेशो सिक्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा, one ratio six is the correct answer, option number C. एक सेकंड में अपन ने इस क्वेश्चन को निपटा दिया, सलटा दिया। इस पर काफी सारे क्वेश्चंस बनते हैं तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए साहब, अब कई बार क्या करेगा, आपको इनका एरिया दे देगा किसी एक का, ठीक है, या पूरे ट्रायंगल का दे देगा, किसी आपका आपसे पूछ लेगा भाई साहब एक यहाँ पे बना देगा, क्या कहते हैं, क्वाड्रिलेटर बना देगा, उसका एरिया पूछ लेगा। तो आपको यहाँ क्वेश्चन, अगर ये थ्योरम पता है कि इस पूरे का एरिया जितना होगा, एक ट्रायंगल का एरिया उसका वन बाई सिक्स होता है, तो कुछ भी आपसे दे सकता है, आप उसका आंसर निकाल सकते हो। लेकिन अगर आपको चीजें नहीं पता तो भाई आंसर नहीं आने वाला, ठीक है। आगे बढ़ते साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी की भुजाओं एबी व एसी पर बिंदु डी व ई इस प्रकार है कि DE parallel BC, AD बराबर फोर सेंटीमीटर, एई बराबर एट सेंटीमीटर, डीबी बराबर आपको दे रखा है एक्स माइनस फोर सेंटीमीटर और ईसी दे रखा है थ्री एक्स माइनस नाइनटीन। तो भैया बताओ एक्स का मान क्या होगा, सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, बताओ साहब क्या आंसर आएगा, जल्दी से बताओ क्या आंसर आएगा। देखो सबसे पहले हमें क्या बनाना है, मैंने बार बार बोला है कि जब भी कोई कोई क्वेश्चन आपके सामने हाजिर हो रहा है तो हमें सबसे पहले फोकस करना है डायग्राम पर। डायग्राम कैसे बनेगा, आपको डायग्राम बनेगा भाई साहब कि आपके जो क्वेश्चन में जो लैंग्वेज है वो क्या है। चलो साहब डायग्राम बनाते हैं। सबसे पहले ट्रायंगल है एबीसी, तो साहब ट्रायंगल आपके सामने हाजिर हो गया ए बी एन सी, ठीक है। इस क्वेश्चन को खुद भी ट्राई करना। फिर आपको बोल रखा है ए बी और ए सी पर बिंदु डी और ई इस प्रकार है, ये भैया डी और ई हो गए, ये आपका डी हो गया और ये आपका ई हो गया, ठीक है। डी और इस प्रकार है कि डी ई, ये डी ई पैरेलल किसकी हो गई, बी सी की हो गई। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, डी ई पैरेलल हो गई बी सी के। तो आपसे पूछ रहा है ए डी बराबर कितना है, फोर, यानी यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है प्यारे बालक बालिकाओं दे रखी है फोर, ये डिस्टेंस है प्यारे बालक बालिकाओं फोर, ठीक है। फिर आपको बोल रखा है ए ई एट है, ये है भैया एट, ये यहाँ से यहाँ तक कितनी है, एट है, बहुत। डी बी कितना है भैया, एक्स माइनस फोर है, ये एक्स माइनस फोर है, डी बी कितना है, एक्स माइनस फोर है। और आपको बोल रखा है ई सी कितना दे रखा है, थ्री एक्स माइनस, ई सी कितना दे रखा है, थ्री एक्स माइनस नाइनटीन। ये लो साहब, अब कई सारे लोग क्या करते हैं, यहाँ एक्स वैक्स देख के घबरा जाते हैं, बोला भाई यही हालत खराब हो गई, आगे तो क्या ही होगा। भाई मैंने आपको क्या समझाया था, थेल्स थ्योरम नाम की एक चीज़ बताई थी, और मैंने आपको चीख चीख के कहा था कि भैया इस पर भर भर के क्वेश्चन आते हैं, भर भर के क्वेश्चन आते हैं। देखो थेल्स थ्योरम पर एक और क्वेश्चन आ गया। अगर ये दोनों लाइन पैरेलल हैं तो हम इसमें क्या लगाएंगे, थेल्स थ्योरम लगाएंगे। यानी अगर मैं यहाँ पे बात करूं ए डी, इधर कितना हो जाएगा बोले सर डी बी, ठीक है, सेम आपको संगत भुजाएं लेनी है, ए ई और यहाँ कितना ले लिया भाई अपन ने ई सी। बात क्लियर है क्या आप बोलो सर एकदम क्लियर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो जहां जो आपने साइड ऐसे ली है ना, वही साइड आपको वहां लेनी है, उसकी संगत साइड लेनी है। अगर आप यहाँ पे ए बी लोगे ना तो यहाँ भी क्या लोगे आप, ए सी लोगे, ठीक है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना, तभी आपका क्वेश्चन क्या होगा, सॉल्व होगा, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। और मैंने आपके तीन चार जो आपके थेल्स थ्योरम में जितने भी आपके ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं वो सारे मैंने आपको समझाए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ए डी की वैल्यू कितनी है सर, फोर है, रख दिए भाई। डी बी की वैल्यू कितनी है सर, एक्स माइनस फोर है, बोले साहब रख दो भाई, ये लो साहब रखते हुए चल रहे हैं। ए की वैल्यू कितनी है सर, एट है, रखो साहब।
और ई सी की वैल्यू कितनी है? बोले सर ई सी की वैल्यू है थ्री एक्स माइनस नाइनटीन। मैंने कहा रखो साहब, कोई दिक्कत नहीं, घबराना थोड़ी ना हमें। काटो पीटो चार से कितनी बार, दो बार। इधर कितना आ गया थ्री एक्स माइनस नाइनटीन, इधर कितना आ गया भैया टू एक्स माइनस का एट, ठीक है। ये इधर भेजो प्लस का हो जाएगा, इसको इधर भेजो, एक्स बराबर कितना आ जाएगा भैया इलेवन आ जाएगा। क्वेश्चन ने क्या पूछा, एक्स का मान ही पूछा था भैया, एक्स का मान पूछा था, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई इलेवन आ गई, और ये हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया, ठीक है। अब इस क्वेश्चन अगर मैं आपसे ईसी पूछ लेता तो कैसे निकालते, एक्स की वैल्यू कितनी है इलेवन, इलेवन इंटू थ्री माइनस क्या कर देते नाइनटीन कर देते। आपसे अगर डी भी पूछ लेता तो कैसे निकालते, बोले यहाँ एक्स रख देते, इलेवन माइनस फोर कर देते, सेवन आंसर आ जाता। आपसे ए भी पूछ लेता तो ये फोर और ये कितना आ जाता भैया, ये कितना आ जाता फोर और सेवन कितना हो जाता, बोले सर फोर और सेवन इलेवन हो जाता, ठीक है। तो आपको इन चीज़ों का क्या करना है, ध्यान रखना है, क्या क्वेश्चन ने पूछा है, क्या आपको बताना है। बात क्लियर है क्या आप लोग सर एकदम क्लियर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं अगर हमें चीज़ें पता हैं तो। बात क्लियर। चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बोले सर एकदम प्रस्थान करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साहब क्या कह रहा है आपसे कि ट्राइंगल एबीसी और ट्राइंगल एफडीई इस प्रकार है कि एबी बराबर 9 सेंटीमीटर, एसी बराबर 11 सेंटीमीटर, डीएफ बराबर 16 सेंटीमीटर एंड डी बराबर 12 सेंटीमीटर, तो बीसी की लंबाई आपको फाइंड आउट करनी है। देखो साहब जानकर बहुत खुशी होगी, सीजीएल 2022 प्री एकदम ताजा तरीन क्वेश्चन। देखो मैं आपको नए क्वेश्चन से इसलिए रूबरू कराता हूं, मेरा मकसद यह है कि आपके माइंड में ये चीज़ फिट हो जाए कि जो हम पढ़ रहे हैं वही एग्जाम में पूछा गया था और वैसा ही एग्जाम में पूछा जाएगा, तो हम एकदम सही चीज़ें पढ़ रहे हैं। देखो क्वेश्चंस तो बहुत सारे होते हैं, मैं आपको हज़ार क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व नहीं करा सकता, लेकिन मैं आपको 50 क्वेश्चन के अंदर वो सारी चीज़ें दे सकता हूँ कि भैया इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, नए क्वेश्चन ये रहे तो उठा के देखो, तो उससे क्या होगा आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि भैया हाँ ये चीज़ें हम पढ़ रहे हैं, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं, हम इनको सॉल्व कर देंगे। उसी जैसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे एग्जाम के अंदर, ठीक है। ज्योमेट्री बहुत बड़ा टॉपिक है एक और बहुत ज़्यादा आपके वेटेज रखता है एसएससी के एग्जाम के अंदर, तो बहुत ज़बरदस्त वेटेज रखता है, ठीक है। चलो साहब ध्यान से देखते हैं क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है। ट्रायंगल एबीसी है और एफडीए समरूप है भैया, ठीक है, सिमिलर है। तो भैया ये क्या हो गया एबीसी, ए बी सी, ठीक है। इसके बाद कौन सा भैया एफ डी, ये हो गया एफ, ये हो गया डी और ये हो गया ई, ठीक है। ध्यान से देखो एक बार। और मैंने आपको जब ये पढ़ाई थी भाई साहब, ये जो जब समरूपता मैंने आपको पढ़ाई थी तो मैंने इस तरह के कई सारे क्वेश्चंस आपको करवाए थे और मैंने कहा था इस पर भर भर के क्वेश्चन आते हैं, भर भर के क्वेश्चन आते हैं, देख लो भर भर के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, ताजा तरीन क्वेश्चन आ रहे हैं। करो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आपको बोल रखा है ए बी बराबर कितना है नौ, ये साहब ए बी बराबर हो गया नौ। फिर उसके बाद क्या दे रखा है ए सी, ए सी बराबर कितना दे रखा है ग्यारह, मैंने साहब ग्यारह लिख दिया। डी एफ, डी एफ कितना दे रखा है सिक्सटीन, ये लो साहब सिक्सटीन हो गया।
और डी ई, डी ई कितना दे रखा है सही है बारह हो गया, ठीक है। और आपको बोल रखा है बीसी की लंबाई आपको फाइंड आउट करनी है। देखो समरूप त्रिभुज है तो हमें संगत भुजाएं लेनी है, सिंपल सा काम करना है। लो साहब क्या पूछा है आपसे, देखो आपसे आपसे पूछा है बीसी, तो अपन क्या ले सकते हैं भैया, देखो हमारे पास ये वाली लेंथ नहीं है, अगर ये वाली लेंथ होती ना तो हम एसी को भी ले सकते थे, लेकिन ये है ही नहीं, तो भाई हम इसको नहीं ले सकते। हमें क्या लेना है, हमें बीसी की लेंथ निकालनी है। तो देखो ये हमारे पास है, तो यानी यहाँ से लेंथ आ जाएगी, और ये हमारे पास है और इधर भी हमारे पास है, यानी संगत भुजाएं हैं। तो हम कौन कौन सी साइड्स लेंगे आप लोग सर, ए बी, ठीक है, अपॉन क्या लेंगे अपन बी सी, क्योंकि बी सी हमें फाइंड आउट करना है। मैंने यहाँ पे ए सी क्यों नहीं लिया क्योंकि मेरे को इसकी लंबाई नहीं पता, तो मैं सॉल्व नहीं कर सकता, ठीक है। मेरे पास अगर मेरे पास चार चीज़ें हैं उनमें से तीन अननोन है तो मैं एक को फाइंड आउट कर सकता हूँ। अगर दो ही अननोन हो गई तो भाई मैं उसको कैसे फाइंड आउट करूंगा, मैं क्या कोई भी नहीं कर सकता, ठीक है। एग्जैक्टली आप नहीं बता सकते। चलो साहब ए सी, ए सी अपन नहीं लेंगे, अपन ने क्या लिया यहाँ पे ए बी लिया, तो यहाँ पे कितना लेंगे एफ डी लेते हैं, डी एफ ले लेते हैं, डी एफ एफ डी ले लो, एक ही बात है। कितना हो गया सिक्सटीन हो गया, और यहाँ पे कितना है डी कितना हो गया सर ट्वेल्व हो गया, ठीक है। और यहाँ चलो एक बार लिख देता हूँ, ठीक है, लिख देता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे सर क्या क्या ले लिया, कंफ्यूज हो गए हैं। कंफ्यूज नहीं होना है अपने को, अपने को समझनी है चीज़ें। मैंने लिया भैया एफ डी और नीचे कितना ले लिया मैंने यहाँ पे डी ले लिया। बात क्लियर है क्या आप लोग सर? एकदम क्लियर। अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं एकदम झटके के साथ। ए बी कितना है, बोले सर नाइन है, बी सी हमें निकालना है भैया एक्स मान लिया। एफ डी कितना है, बोले सर एफ डी है भैया सिक्सटीन और डी कितना है ट्वेल्व। ये भैया थ्री टाइम्स, ये कितनी बार फोर टाइम्स, ठीक है। थ्री इंटू नाइन कितना हो गया तो sir twenty seven, twenty seven by four करेंगे कितना आ जाएगा सर सिक्स बार जाएगा, कितना बचेगा three, six whole three by four कहाँ नजर आ रहा है तो सर छः सही तीन बटा चार, ऑप्शन नंबर डी एकदम करेक्ट आंसर है। क्लियर कहानी समझ पा रहे हो क्या आप बोलोगे सर एकदम समझ पा रहे हैं, किसी तरह का कोई डाउट मन में नहीं है। आगे की तरफ प्रस्थान करें, बोले साहब एकदम प्रस्थान कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है कि ट्राइंगल एबीसी की माध्यिका एडी है, यदि एडी की लंबाई 15.75 सेंटीमीटर है तो एजी की लंबाई क्या होगी। एजी ओजी की लंबाई आपसे पूछ रहा है। बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है भैया, एकदम लल्लन टॉप क्वेश्चन है दादा। करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो अपना, आज कोई भी क्वेश्चन सीजीएल से नीचे है ही नहीं। करो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। क्या कह रहा है, त्रिभुज एबीसी की माध्यिका यानी मीडियन दे रखी है। सबसे पहले ट्राइंगल बनाओ। अरे साहब ट्राइंगल कहाँ गया, ये लो साहब ट्राइंगल बना लेते हैं अपन। ये आ गया आपके सामने ट्राइंगल, देखो ये साहब आपके सामने ट्राइंगल आ गया, बहुत प्यारा सा ए बी एंड सी, ठीक है। ये आपका ट्राइंगल आ गया प्यारे बालक बालिकाओं। इसकी माध्यिका दे रखी है ए डी, माध्यिका बनाओ, बहुत प्यारी सी माध्यिका बनाते हैं अपन, ठीक है, एकदम लल्लन टॉप माध्यिका बनाएंगे। ये हो गई माध्यिका ए डी, ठीक है। मीडियन का मतलब कि भाई इसको, इस ट्राइंगल को दो इक्वल पार्ट्स में क्या करेगी, डिवाइड करेगी। ये चीज आपको क्लियर है क्या? वो सर एकदम क्लियर है। यदि एडी की लंबाई 15.75 सेंटीमीटर है, यानी आपका जो एडी है ना, इसकी लेंथ है 15.75। बात क्लियर है क्या आप लोगों सर? एकदम क्लियर, कोई इशू नहीं है, मैंने कहा होना भी नहीं चाहिए भैया, ठीक है। और ए जी की लंबाई क्या होगी? अब यहाँ पे जी कहाँ है भैया? देखो जी इधर होगा, जी यहाँ पर होगा। देखो ध्यान रखना, ये माध्यिका जी की जो लेंथ होती है ना किस रेशो में होती है, टू रेशो वन में काटती है, यानी ए जी कितना होगा टू और जी डी कितना होगा वन, ठीक है। यानी अगर मैं बात करूँ इस टोटल की, यानी टोटल की लेंथ कितनी आ रही है थ्री, मेरे अकॉर्डिंग कितनी है फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। यानी वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई सर फाइव पॉइंट, इधर कितना आ जाएगा भैया टू फाइव। बात क्लियर है। आपसे पूछ रहा है ए जी की लेंथ, तो ए जी की लेंथ अपन निकाल सकते हैं, कितनी है भैया टू यूनिट है, यानी कितना आ जाएगा फाइव पॉइंट टू फाइव को किससे मल्टीप्लाई कर दो, टू से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कितना हो जाएगा आप बोलोगे सर इधर आ जाएगा भैया टेन पॉइंट फिफ्टी, कितना आ जाएगा आप बोलो सर टेन पॉइंट फिफ्टी। कहाँ नजर आ रहा है ten point five, option number D में नजर आ रहा है। और यही हमारे इस क्वेश्चन का क्या है, एकदम करेक्ट आंसर है। कई लोग क्या करेंगे, यहाँ देख के सोचते हैं यार यार पॉइंट्स में क्वेश्चन कैसे आ गया, ज्योमेट्री के अंदर पॉइंट्स में क्वेश्चन बहुत कम देखने को मिलते हैं, लेकिन मिलते हैं भैया, है तो है, करेंगे ना, हमें थ्योरम पता है, चीज़ें पता है, तो भाई आपको एक, एक सेकंड लगेगा क्वेश्चन को सॉल्व करने में, चीज़ें नहीं पता, मैं बार बार कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करता है, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं, इनसे डरते हैं, और कोई डरने का रीज़न नहीं है। हम ज्योमेट्री से इसलिए ही डरते हैं क्योंकि हमें थ्योरम्स याद नहीं है, हम सोचते हैं इनको बिना थ्योरम कैसे याद सॉल्व कर सकते हैं, वो हमसे हो नहीं सकती, किसी से नहीं हो सकती, इसलिए हमें इससे क्या लगता है, डर लगता है। बाकी और कोई इसमें मतलब इससे आसान तो कुछ है ही नहीं, सिर्फ फिक्स है, ये थ्योरम ये रिजल्ट, ये थ्योरम ये रिजल्ट, ये थ्योरम ये रिजल्ट, इसमें लगाओ ये आंसर आया, है ही नहीं कुछ। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं कि त्रिभुज एबीसी में आई अंत केंद्र तथा एंगल ए बी ए सी कितना दे रखा है, सिक्सटी डिग्री दे रखा है, तो आपसे बी आई सी की वैल्यू पूछ रहा है। जल्दी से बताओ भैया फटाफट से क्या आंसर आएगा फटाफट। ये आपका क्वेश्चन आ गया, ट्रायंगल है ए बी सी, ए, अरे भाई कलर चेंज करते हैं, कलर लाल के ऊपर लाल नहीं जचता, कलो साहब कलर चेंज कर दिया, ए बी एन सी। बात क्लियर है क्या आप लोग सर? एकदम क्लियर है। आई अंत केंद्र है भैया, आई अंत केंद्र है, बोलो सर अच्छी बात है। तथा बी ए सी कितना है, सिक्सटी डिग्री, बी ए सी कितना है भैया, सिक्सटी डिग्री है, ठीक है। तो आपसे बी आई सी पूछ रहा है, बी आई सी पूछ रहा है, ये तो सब निकाल देंगे, बोले सर बिल्कुल निकाल देंगे। कैसे निकालेंगे? बोले सर ये तो बहुत आसान हो गया। मैंने कहा कैसे आसान हो गया? बोले सर हमें मालूम है एंगल बी आई सी कितना होता है, ठीक है। बोले सर कितना होता है, ninety plus angle A by two, यही होता है क्या सर? बिल्कुल यही होता है, ninety plus A by two यानी सिक्सटी का था थर्टी, यानी कितना हो गया वन ट्वेंटी, ये आपका आंसर आ गया। ये लो साहब क्वेश्चन खत्म, वन ट्वेंटी डिग्री। और देखो मैंने आपको बोला था अंत्य केंद्र, ऑर्थो के ऑर्थो सेंटर, ठीक है, परिकेंद्र, इन पर क्वेश्चंस आते ही आते हैं, हर एग्जाम के अंदर आते हैं और बनते हैं क्वेश्चन। और डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है ना तो आप फोकट के नंबर हैं, आपको वो तीन चार रिजल्ट याद रखने और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या कह रहा है आपसे कि त्रिभुज एबीसी में कोण बी और कोण सी के आंतरिक समद्विभाजक 105 डिग्री के कोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, कोण ए का मान क्या है? जानकर आपको खुशी होगी कि भैया सीजीएल 2022 एकदम ताजा तरीन क्वेश्चन आपके सामने है। चलो साहब, आप में से कितने बालक बालिकाएं कमेंट करके इसका आंसर दे सकते हैं कि भैया इसका आंसर ये है। जल्दी से कमेंट करके बताइए फटाफट से कि सर इसका आंसर ये आने वाला है। जब मैं बोलूँ ना कमेंट करके बताओ तो भाई वीडियो को पॉज कर दिया करो उसी टाइम और ट्राई किया करो क्वेश्चन को सॉल्व करने का। आपका क्या होगा, कॉन्फिडेंस एकदम लेवल अप हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, डायग्राम की। डायग्राम हाजिर हो। चलो साहब बोलते हैं आपके सामने डायग्राम हाजिर हो गया। ए बी सी में कोण बी और कोण सी के आंतरिक समद्विभाजक 105 के कोण पर प्रतिच्छेद करते हैं, तो कोण ए का मान क्या है? देखो रिश्ता वही सोच नहीं। आप क्या करेंगे, कई सो, कई सारे लोग ये सोचेंगे कि भाई ये क्या भला है, हैं? ये तो सर ने हमें पढ़ाया ही नहीं था। भाई सर ने ये पढ़ाया था ना कि अगर आपको क्या करें, कोण आंतरिक समद्विभाजक जहां मिलते हैं उसी को अपन इनसेंटर बोलते हैं ना, अंत्य केंद्र बोलते हैं। तो भाई यहाँ पे इनडायरेक्टली बात हुई है किसकी, आपके इनसेंटर की। आपको ये वैल्यू गिवन है, आपको ये वाली वैल्यू निकालनी है। देखो अभी अभी अपन ने निकाला था, अगर ये एंगल 105 है, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, बोले सर इसकी वैल्यू हो जाएगी 90 प्लस ए बाई टू, ऐसी हाफ, यही तो होगा। बोले सर एंगल ए बाई टू का आधा ही करेंगे, सर बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। ये 90 हो जाएगा क्या हो गया, माइनस हो गया, यानी 15 बराबर कितना हो गया, बोले sir half of angle A by two. हमें एंगल ए निकालना है तो कितना आ जाएगा भैया, 30 डिग्री आ जाएगा। रिश्ता वही, सोच नहीं, और आंसर अपना आ गया ऑप्शन नंबर डी। देखो उसने केवल घुमा दिया और मैंने आपको चीख चीख के कहा था कि भैया घुमाता है वो क्वेश्चंस में, वो क्वेश्चंस में क्या करेगा, घुमाएगा। हमें घूमना नहीं है, हमें क्वेश्चन का आंसर देते हुए चलना है। बात क्लियर? ताजा तरीन क्वेश्चन अपन ने सलटा दिया, निपटा दिया। आगे बढ़ते साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, देखो ध्यान से। त्रिभुज एबीसी में ओ लंब केंद्र तथा एंगल ए 126 है, तो बीओसी की वैल्यू निकालो। तुरंत प्रभाव से आपका आंसर आना चाहिए, फटाक से, मतलब जल्दी आना चाहिए, एकदम आंसर आना चाहिए कि भैया लंब केंद्र पूछ रहा है, ये आंसर तो हम देंगे ही देंगे। कैसे देंगे भैया, देखो ध्यान से डायग्राम बना लो भले से, ए बी एन सी, ठीक है, आपको बोल रखा है ओ लंब केंद्र है, तो सर बिल्कुल है, ओ लंब केंद्र हो गया, ठीक है। ए बी सी और ए एंगल ए दे रखा है 126, बोले सर एकदम बढ़िया। बी ओ सी निकालना है, एंगल बी ओ सी आपको निकालना है, कैसे निकालोगे प्यारे बालक बालिकाओं? क्या मैंने आपको समझाया था यहाँ कौन कौन है, बी और सी है, कौन नहीं है, बोले सर ए नहीं है, तो 180 में से क्या माइनस कर दो, ए को माइनस कर दो, बस एंगल ए को माइनस कर दो, यानी 180 माइनस क्या कर दिया 126, कितना आ गया भैया आंसर? आप बोलोगे सर 54 डिग्री, और यही हमारे इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए। समझ पा रहे हो कहानी? आप बोलोगे सर एकदम समझ पा रहे हैं। देखो बहुत आसान है, इससे आसान नहीं है, कुछ भी नहीं है, इससे आसान टॉपिक तो बना ही नहीं है। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है, कि त्रिभुज एबीसी में पी परिकेंद्र तथा एंगल पीबीसी 40 डिग्री है, तो आपसे पूछ रहा है एंगल बीएसी कितना होगा। भाई साहब ये जो क्वेश्चन है प्यारे बालक बालिकाओं सीपीओ के अंदर आ रखा है, ट्राई करना है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की, क्या आंसर आ रहा है। देखो ध्यान से, क्वेश्चन भाई साहब आपसे क्या कह रहे हैं, त्रिभुज एबीसी में पी परिकेंद्र है। सबसे पहले क्या बनाओ, डायग्राम बनाओ। ये सब डायग्राम आपके सामने हाजिर है। कौन कौन से ट्राइंगल है, बोले सर ए है, ये बी है और ये आपका सी है। मैंने कहा एकदम बढ़िया, ठीक है। पी परिकेंद्र है, बोले सर पी परिकेंद्र हो गया, ठीक है। P B C, P B C, ये पी हो गया भैया, पी बी सी ये कितने डिग्री का दे रखा है, तो सर 40 डिग्री का दे रखा है, ठीक है। और आपसे क्या पूछ रहा है, बी ए सी, ठीक है, बी ए सी आपसे पूछ रहा है। देखो अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे देखना ध्यान से। मान लो मेरे पास ये वाला एंगल है, मेरे पास ये वाला एंगल आ जाए तो मैं क्या करूंगा, 180 में से इन दोनों को ऐड करके माइनस कर दूंगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये वाला एंगल आ जाएगा, और ये वाला एंगल आ जाएगा तो इसका हाफ कर देंगे, मेरे पास एंगल ये आ जाएगा। हमें क्या देखना है, हमें प्रोसेस पे फोकस करना है, हमें रिजल्ट की तरफ नहीं जाना। क्या उस क्वेश्चन की प्रोसेस होती है वो क्या होती है, हमें उस पर फोकस करना है, आंसर खुद ब खुद आ जाएगा। हम क्या करते हैं, हम डायरेक्ट मतलब आंसर लाने की कोशिश करते हैं कि भैया हमारा आंसर आए, लेकिन जब तक आपको प्रोसेस ही पता नहीं है, आप ये नहीं सोच पा रहे कि भैया इस आंसर तक हम कैसे पहुंचेंगे। हम जब भी मतलब हमें किसी भी फ्लोर पर जाना होता है ना तो सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं, आप जंप मार के नहीं जा सकते। बात क्लियर है ना। भले से आप लिफ्ट में जाओगे, अगर आपको फोर्थ फ्लोर पर जाना है तो भाई साहब पहले फर्स्ट फ्लोर से होके ही जाएगी है वो लिफ्ट, डायरेक्ट फोर्थ फ्लोर पर तो नहीं जा सकती। क्लियर है ना कहानी? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है। चलो साहब अब देखना, मैंने आपको बार बार समझाया, एक बार फिर समझा देता हूँ क्या कि भैया ये दोनों क्या हैं, रेडियस हैं, और रेडियस कभी भी अलग-अलग नहीं हो सकती, सेम लेंथ की होंगी। अगर ये 40 है तो भैया ये भी 40 हो गया, और ये दोनों अगर 40 हो गए तो 40 प्लस 40 कितना हो गया, बोले सर 80 हो गया। तो ये वाला एंगल कितना आ गया, बोले सर ये वाला एंगल आ गया 100 डिग्री। क्यों आया, क्योंकि मैंने इसमें से क्या कर दिया, 180 में से इनको माइनस कर दिया। अगर ये 100 डिग्री आ गया तो भैया ये इसका हाफ होता है, कितना आ जाएगा, 50 डिग्री आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, ए। ये लो बात खत्म, पैसा हजम। चीजें पता है तो आंसर आ जाएगा, चीजें नहीं पता तो भाई आंसर कतई नहीं आएगा। बात क्लियर है? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर। बढ़ते हैं साहब अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है भाई, क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि ट्रायंगल एबीसी और ट्रायंगल डीएफ, ओह भाई साहब समरूप है। देखो एक और क्वेश्चन आ गया समरूपता का, और बीसी बराबर 4 सेंटीमीटर, बहुत अच्छी बात है। ईएफ बराबर 5 सेंटीमीटर और त्रिभुज एबीसी का एरिया 80 सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो त्रिभुज डीएफ का एरिया कितना होगा। आपको जान के बहुत खुशी होगी, सीजीएल 2022 एकदम ताजा तरीन क्वेश्चन है। ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। अब आप लोगों के आंसर आना चाहिए, क्योंकि समरूपता पे मैंने काफी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी ले लिए और वहां भी मैंने बहुत अच्छे समझाया था, चीख चीख के मैं कहा था कि भाई क्वेश्चन इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा ही आएगा और आ ही रहे हैं। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दो डायग्राम बनेंगे, बनाओ साहब। ये भैया एक और आ गया ट्रायंगल ए बी सी, ए बी सी, दूसरा ट्राइंगल हाजिर हो, ये साहब दूसरा वाला ट्राइंगल भी अपना हाजिर हो गया। अपनी एक बात पे आ जाते हैं, डी ई एफ, ये हो गया डी, ये हो गया ई एंड ये हो गया भाई साहब एफ, ठीक है। बी सी बराबर फोर सेंटीमीटर, बी सी दे रखा है भैया फोर, ठीक है, ई एफ दे रखा है भैया फाइव, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, दोनों संगत साइड दे दी। त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल दे रखा है, इस बड़े वाले का एरिया कितना दे रखा है एट्टी, ठीक है, इस बड़े वाले का एरिया दे रखा है एट्टी, और आपसे पूछ रहा है डी एफ का एरिया। ये देखो एरिया क्या होगा, जो इनकी साइड्स होती है ना, ठीक है, इनके स्क्वायर के बराबर होता है, बोले सर बिल्कुल होता है, यानी इधर फोर का स्क्वायर कर देंगे सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है, आप लोग सर एकदम बढ़िया, ठीक है। इधर कितना है ई एफ कितना है बोले सर फाइव है, फाइव का स्क्वायर कर दो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। सोलह से कितनी बार सर चार बार, इधर कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस, यानी एक्स बराबर कितना आ गया वन ट्वेंटी फाइव। वो कुछ भी पूछ सकता है भैया, हमें तो थ्योरम्स पता है और हमारे आंसर खटाखट आते हैं, हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, हमें चीज़ें पता है। अब यहाँ पर कैलकुलेशन के लिए मैं बार बार वो चीज़ें लिखूँ तो भाई वो तो बेवकूफ़ी है, ठीक है। मैं आपको सब्जेक्टिव पेपर की तैयारी नहीं करा रहा, मैं आपको ऑब्जेक्टिव पेपर की तैयारी करा रहा हूँ। जब समझाया था तब अच्छे समझाया था, और जब अपन ने क्वेश्चन भी चार पांच क्वेश्चन इस पर कर लिए हैं तो बार बार वो चीज़ें लिखने का मुझे नहीं लगता कोई औचित्य है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, क्या बोले सर बिल्कुल आगे बढ़िए, क्वेश्चन लेते हैं भैया। और आज का लास्ट क्वेश्चन देखो आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन, भाई साहब बोल रहे हैं किसी ट्रायंगल एक्स वाई जेड में एक्सो माध्यिका है, बहुत अच्छी बात है भैया, माध्यिका है, मीडियन है, और एक्सो कितना है हाफ ऑफ वाई जेड है। तो आप यदि आपसे पूछ रहा है यदि वाई एक्सो कितना है भैया थर्टी डिग्री है, तो आपसे पूछ रहा है एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या होगी। जानकर आपको बहुत खुशी होगी भैया, सी जी एल दो हज़ार बाईस प्री का क्वेश्चन है। ट्राई करो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। हमने शुरुआत कहाँ से करी थी सी जी एल के साथ, खत्म कहाँ से करते हैं अपन सी जी एल के साथ, जिससे आपका कॉन्फिडेंस आते टाइम भी एकदम ऐसा रहे आसमान की ऊंचाइयों में, और जाते टाइम भी आपका कॉन्फिडेंस क्या रहे आसमान की ऊंचाइयों में। चलो साहब क्वेश्चन को सॉल्व करके बताओ फटाफट से क्या आंसर आ रहा है आप सभी का। सबसे पहले अपन क्या बनाएंगे, डायग्राम बनाएंगे। डायग्राम हाजिर हो, ये लो साहब डायग्राम आ गया। ये हो गया भैया एक्स, ये हो गया भैया वाई, और ये हो गया भैया जेड, ठीक है। क्या कह रहा है, एक्सो माध्यिका है भैया, एक्सो क्या है मीडियन है, और एक्सो क्या है भैया, ये जो एक्सो है ये हाफ ऑफ है किसके, एक्सो भैया हाफ ऑफ है किसके, वाई जेड के। बोले सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखो अगर ये मीडियन है प्यारे बालक बालिकाओं, तो इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेगी। बोले सर बिल्कुल डिवाइड करेगी। कहने का मतलब क्या है भैया, जो आपका वाई ओ होगा, ठीक है, वाई ओ जो लेंथ होगी वही लेंथ किसकी होगी भैया, ओ जेड की होगी। बोले सर एकदम बढ़िया, यानी हम बोल सकते हैं एंगल वाई बराबर किसके होगा, एंगल जेड के होगा। बोले सर एकदम बढ़िया, जब अगर आपकी लाइंस बराबर हैं तो भैया उनके संगत कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। इस चीज़ को मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है। फिर आपको बोल रखा है Y X O, Y X O कितने डिग्री का है भैया, थर्टी डिग्री का है। ये कितने डिग्री का है भैया, थर्टी डिग्री का है। तो आपसे पूछ रहा है X Y Z, X Y Z की वैल्यू कितनी होगी, एक्स वाई और जेड की वैल्यू आपसे कितनी होगी। एक्स ओ कितना है भैया, हाफ है किसका, वाई जेड का, वाई जेड का हाफ है भैया, यानी ये क्या हो गया, अगर ये इसका ये पूरा आपके दस है, ये ध्यान से सुनना, अगर ये आपके पूरा दस है तो ये कितना हो जाएगा पाँच, ये भी कितना हो जाएगा पाँच, उसने साफ साफ बोल रखा है ये भी कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, यानी ये हम बोल सकते हैं भैया ये भी क्या हो गया आपके बराबर हो गया, ये भी क्या हो गया पहले बालक बालिकाओं आपके बराबर हो गया, यानी हम बोल सकते हैं एक्सो भी क्या है भैया इसके बराबर है, यानी बोल सकता हूँ एक्सो बराबर है तो यानी एंगल कितना, बोले सर एंगल एक्स भी आपके क्या हो जाएगा इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है, एंगल एक्स भी बराबर हो जाएगा। तो ध्यान से देखना कुछ भी नहीं है। उसने बोल रखा है कि उसने कोई लेंथ नहीं दे रखी, हम मान लेते हैं लेंथ है कितनी टेन है, आराम से समझना कोई दिक्कत नहीं। मीडियन मैंने डाली तो इसको अगर ये पूरी लेंथ आपकी वाई जेड आपकी टेन है तो यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। बात क्लियर, ये बराबर हो जाएंगे, बोले सर बिल्कुल बराबर हो जाएंगे, ये बराबर होंगे तो एंगल बराबर होंगे, बोले सर बिल्कुल संगत कोण बराबर हो जाएंगे। इसी तरह से यहाँ देखो उसने साफ साफ बोल रखा है कि जो एक्स ओ है ना भैया ये आधी है किसकी वाई जेड के, वाई जेड हमने दस मानी थी तो ये कितनी हो गई पाँच हो गई, ये भी पाँच, ये भी पाँच, ये भी पाँच, तीनों लाइन बराबर हो गई ना, जब बराबर हो गई तो इनके एंगल भी क्या होंगे बराबर होंगे, ठीक है। अब देखो ये आपको बोल रखा है Y X O, Y X O कितने का दे रखा है भैया तीस डिग्री का दे रखा है, तो एक्स वाई जेड आपसे पूछ रहा है, एक्स वाई जेड, ये देखो अगर जितना ये एक्स होगा ना उतना ही क्या होगा आपका वाई होगा, उतना ही क्या होगा जेड होगा, यानी ये भी कितना आ गया थर्टी डिग्री आ गया। ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है। जब आपकी साइड्स बराबर हैं तो भाई आपके एंगल भी क्या होंगे बराबर होंगे, संगत कोण बराबर होते हैं, तो एंगल कितना आ गया थर्टी डिग्री। तो उम्मीद करता हूं भाई साहब आज की क्लास आपको हमेशा की तरह जबरदस्त लगी होगी, जानदार लगी होगी। कल कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।